यहीं दुनिया के कुछ कलरफुल यानी रंग बिरंगे एनिमल्स जो दिखने में बहुत ही प्यारा और यूनिक लगता है और खुबसूरत तो है ही हेलो दोस्तो मैं हूँ भी पुल और आज मैं आपको मिलवाने वाला हूँ दुनिया के आठ कलरफुल एनिमल्स से जिससे सायद ही आपने देखा होगा नमबर वन हरीकम सिरम ये इंडियान और पेसिफिक ओसियन के कोरल रीप्स में पाया जाने वाला एकिस स्पीसीज है सॉल्ट वाटर में रहने वाला ये एक बहुत ही खुबसूरत और रंग बिरंगा दिखने वाला जिसका सरीर पर डिफरेंट डिफरेंट रंग जैसे की बुलू, वाइट, परफल जैसे रंगों के अलग-अलग पैटर्न बना होता है जो दिखने में खुबसूरत दिखता ह आमतर पर ये जिंगा अपने भोजन के रूप में स्टार फिस को खाना पसंद करती है इसकी लंबाई दो इंचेस तक होती है लोग इसके खुबसूरती के कारणी से अपने घर के एक्वेरियम में भी रखना पसंद करते है नमबर टू, रैनबो लेरी केट ये पैरोट का ए एलो, ग्रीन, औरेंज जो दिखने में बहुत ही प्यारा और सुन्दर दिखता है ये पैरोट ज्यादा नहीं 12 इंचेस तक लंबा और वजन 200 ग्राम तक का होता है ये पैरोट फूरूट्स, सीट्स और फ्लावर को खाते है ये एक पालतू पच्छी है जिसे आप चाहे तो अपने घर पर पाल सकते हो लेकिन किसी भी बोड्स या एनिमल्स को कैद करके रखना नहीं चाहिए नमबर थिरी मैंड्रिल ये सेंटरल अप्रेटा में पाया जाने वाला एक कलरफूल और मंकीज के इसपीसीज में सबसे बड़ा इसपीसीज है मैंड्रिल इसका सरीर पर ड इसमें एक पुरूस मुखिया होता है ये सकाहरी और मंसाहरी दोनों होते हैं इसका वजन 30 किलोग्राम और जीवन कल 28 साल तक का होता है नमबर फोर पीकोक ये अफरीका और इसिया में पाया जाने वाला एक लोगपीरिय बर्ड है ये भारत का राष्ट पच्छी भी है इसक इसका सरीर पर ब्राउन, ग्रे, बुलू और ग्रीन कलर का चमकदार पंक होते हैं इसका लंबाई 42 इंचेस और वजन 6 किलोग्राम तक का होता है इसका पंक का साइज 5 फीट तक का हो सकता है जब ये अपने पंक को फेलाते हैं तब ये दिखने में और भी प्यारा और लिखें पीकोक सकाहारी बर्ड है जो प्लांट, सीट्स और फुरूट और फलावर्स को खाता है नमबर फाइब पोईजन डार्ट फ्रोग ये फ्रोग सेंटरल अमरीका और नोर्थ अमरीका और साउथ अमरीका में पाया जाने वाला एक जहरीला फ्रोग है लेकिन ये से भी ज्यादा स्पीसीज मोजूद है जिसमें से कुछ स्पीसीज ही जहरीला होता है नमबर सिक्स एसकारलेट मकाव नोर्थ अमरीका और साउथ अमरीका में पाया जाने वाला ये रंग भी रंगा पैरोट है जिसका सरीर पर मूखी रूप से लाल पिला निला और सफेद के रंग का पंक होता है और चोंच का रंग काला और सफेद होता है ये पैरोट दिखने में बहुत ही प्यारा और खुबसूरत लगता है इसका लमबाई 12 इंचे सो और जीवन का 75 साल तक का होता है ये पैरोट इंसानों के तरह ही आवास निकाल के बोल सकता है स्कारलेट मका पाव पायरोट की परजाती का सबसे बड़ा पायरोट है इसे दुनिया भर में लोगों द्वारा पिंजरा में कैद करकर पाला जाता है इंडियन ओसियन और पेसिफिक ओसियन में पाया जाने वाला ये खुबसूरत और रंगीन मचली है जिसका सरीर पर बुलू, एलो, रेड, गिरीन और वाइट रंगों से अलग-अलग डिजाइन बना होता है जो दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है और मन करता है कि अपने घर के एक्विरिया में भी रख सकते हो इसका साइज 2.4 इंचेस और जीवनकाल 5 साल तक का होता है ये मचली, माइक्रो ओर्गिनीजम और लारवा को अपने भोजन के रूप में खाना पसंद करती है नमबर 8, बुलू मोर्फो ये सेंट्रल और साउथ अमरिका के रेंफोरे साइज में से एक है इसका लंबाई 3-4 इंचेस तक होती है और इसका पंग 8 इंचेस तक फैल सकती है जो दिखने में बहुत ही प्यारा और लुभावना लगता है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सियर जरूर करें